अक्सर मेरे से लोग एक सवाल पूछते कि vodafone idea का 5G यहाँ पर कब आएगा। vodafone idea के 5G से रिलेटेड अब कुछ न्यूज़ यहाँ पर आने लगी है। बेसिकली गवर्नमेंट का ये रूल था कि यहाँ पे 16 अगस्त तक उन्हें कहीं ना कहीं 5G को रोल आउट करना पड़ेगा, लेकिन जो vodafone idea उसने अभी तक 5G को किसी भी शहर के अंदर प्रॉपर तरीके से रोल आउट नहीं किया है, नो ऑफिशियली उसके बारे में कोई क्लैरिटी दी है कि एग्जैक्टली वो यहाँ पे कब लाएंगे। लेकिन अब वो गए गवर्नमेंट के पास ये डिमांड करने के लिए कि 16 अगस्त की जो डेट है उसे आगे एक्सटेंड कर दी है। बेसिकली हमें पता है कि लास्ट ईयर चार मेजर कंपनीज ने 5G ऑक्शन के अंदर पार्टिसिपेट किया था, जैसे जियो, airtel, vodafone idea और फिर अडानी थे। अडानी कॉर्पोरेट और इंटरप्राइज लेवल के लिए 26 गीगाहर्ट्ज का स्पेक्ट्रम लिया था, लेकिन उसने भी अभी तक उस चीज को डिप्लॉय नहीं किया और इनका ये डिमांड है कि इस डेडलाइन को थोड़ा एक्सटेंड कर दिया ताकि ये लोग फिगर आउट कर सके कि कैसे अपने 5G network को डिप्लॉय करना है। लेकिन एक बात बता सकता हूँ कि vodafone idea की 5G की करंट में स्टेट क्या है। देखो, अभी के समय vodafone idea का जो 5G वो अभी भी टेस्टिंग फेज के अंदर है और इसे ये लोग अभी के समय में टेस्ट कर रहे हैं पुणे और दिल्ली के अंदर। इसके साथ ही मोबाइल फोन कंपनीज के साथ भी काम कर रहे हैं ताकि जब ये रोल आउट हो तो एक साथ सभी फोन्स के अंदर अच्छे तरीके से कंपेटेबल हो। लेकिन प्रॉब्लम अब ये है vodafone idea के साथ कि उन्होंने 5G इक्विपमेंट का ऑर्डर नहीं दिया, इसी वजह से यहाँ पे 5G में डिले हो रहा है। और इसका वन ऑफ द रीजन ये है कि यहाँ पे इनके पास लैक ऑफ फंड्स है। अब vodafone idea पूरी कोशिश कर रहा है फंड्स वगैरह गैदर करने के लिए ताकि वो 5G के लिए फंड्स वगैरह गैदर करें और उसके बाद 5G को रोल आउट करें। देखते हैं आने वाले समय में vodafone idea का 5G कब तक देखने को मिलता है। अभी देख के लगता है करंट सिचुएशन के हिसाब से शायद दिसंबर तक हमें देखने को मिले या फिर ये जो डेट है शायद अगले साल भी खिसक सकती है। इसी के साथ ही यहाँ पे मैं बात करना चाहूंगा Samsung के बारे में। देखो, हमें पता है कि Samsung के फोन अच्छे रहते हैं, लेकिन कमी उसके अंदर Exynos प्रोसेसर की रहती है। अब Samsung ने इस साल तो काफी अच्छा काम किया था, अपनी S23 की लाइनअप में स्नैपड्रैगन निकाला, लेकिन सुनने में आया कि S24 में Exynos दोबारा से वापसी करने वाला है। यहाँ तक कि हमने सुना कि S23 FE भी यहाँ पे फोन निकाल रहा है जिसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन प्रोसेसर वाला वर्जन और Exynos ही देखने को मिलेगा। लेकिन एक सवाल आता है, अब जो Exynos आ रहा है ये यहाँ पर क्यों देखने को मिलेगा? बेसिकली Samsung खुद सारे कंपोनेंट्स बनाती है, प्रोसेसर बनाती है और Samsung अभी भी देखा है तो स्नैपड्रैगन के ऊपर सारा मार्केट लूज नहीं करना चाहती। वो ये चाहती है कि जो Exynos प्रोसेसर है वो भी मार्केट में रहे, कहीं ना कहीं वो लोग उस चीज को बेच ले, क्योंकि जो Samsung है वो ही एक ऐसी कंपनी जो ए टू जेड फोन को यहाँ पे क्रिएट कर सकती है, चिप से लेके डिस्प्ले, सेंसर सब कुछ वो लोग बना सकते हैं। तो एक फुल कंट्रोलेबल फोन यहाँ पे बनाना चाहते हैं। लेकिन हमें पता है Exynos की प्रॉब्लम क्या है। Exynos की प्रॉब्लम होती है ओवर हीटिंग और जो बैटरी ड्रेन होता है वो। बेसिकली इसमें भी Exynos की गलती नहीं है, एग्जैक्टली में जो गलती वो Samsung की फाउंड्री में। हमने पास में स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट और स्नैपड्रैगन एट जेन वन का केस देखा है, जहां पर जो स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर थे ना वो Samsung की फाउंड्री में बने थे, जिस कारण से जो प्रोसेसर थे उनके अंदर हीटिंग की शिकायत थी और इसी वजह से Samsung की फाउंड्री को यहाँ पे एक रिवैम्प की जरूरत है। यहाँ पर देखा जाए तो अभी इस समय तो एकदम से चीजें चेंज नहीं हो सकती, लेकिन हाँ आने वाले कुछ साल में Samsung अपने फाउंड्री बिजनेस को और बेटर करना चाहते हैं और उसके लिए नई मशीन्स लगाएगी, नई चीजें डिजाइन करेगी तब जाके इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकती है। इसके साथ ही मैं आपको ये भी बता सकता हूँ कि यहाँ पे सैमसंग अपनी ड्रीम चिप पे भी काम कर रही है। ये Exynos में वो चीज़ नहीं होने वाली, वो दो से तीन साल बाद आपको देखने को मिलेगी। लेकिन अगर मैं सैमसंग के प्रोसेसर के बारे में बात कर रहा था तो जो सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स है ना, उसका जो प्रॉफिट रहता है ना वो 95% यहाँ पे कम हो गया। देखो बेसिकली रीजन यहाँ पर ये कि सैमसंग जो है वो मोबाइल फोन के प्रोसेसर के साथ साथ मेमोरी चिप्स और काफी सारे दूसरे कॉम्पोनेंट्स बनाती है, और ये जो कॉम्पोनेंट्स है ना इनकी ओवर सप्लाई यहाँ पर हो गई थी। इस कारण से उन्होंने जो चिप्स बनाई थी वो यहाँ पे बिक नहीं रही है और ओवरऑल डिमांड कम है, सप्लाई ज्यादा है। लेकिन अब वो लोग स्ट्रेटजी चेंज करके ये काम कर रहे हैं कि अब हम लोग ऑर्डर बेसिस पे काम करेंगे, यानी कि सामने से कोई कंपनी अगर उन्हें बताए कि इस टाइप का प्रोसेसर उन्हें बना कर दो तो डेफिनेटली उस चीज को यहाँ पर बना कर देंगे। और इस बार ये पूरी कोशिश करें कि कैसे टीएसएमसी के लेवल पे लेकर आई जाए चीजें। इंटरेस्टिंग टाइम है सैमसंग के लिए भी कि Exynos प्रोसेसर फाउंड्री बिजनेस के अंदर वो लोग यहाँ पे क्या काम करते हैं। इसके साथ ही न्यूज है यहाँ पे मेरे पास इंडिया में जो चाइनीज कंपनीज मौजूद है उनके लिए। इंडिया में देखा जाए तो लास्ट ईयर यानी 2022 में काफी सारी चाइनीज कंपनीज के ऊपर रेट पड़ी थी। आप लोगों ने न्यूज में सुना होगा, यहाँ पे Xiaomi, Vivo और Oppo के नाम थे और इनके ऊपर आरोप लगा था कि इन्होंने टैक्स इवेजन किया है, वो है 9000 करोड़ रुपए का। अब देखा जाए तो इसकी रिकवरी यहाँ पे चालू हो रखी है और अभी तक इन कंपनी से 1600 करोड़ रुपीस रिकवर हो चुके हैं। और ये देख के लगता है कम से कम इन्हें सारा जो पैसा जो उन्होंने किया है वो सारा अगर वापस कर रिटर्न करे सही तरीके से, एक बहुत ही अच्छी चीज होगी। और लेकिन एक बात बता सकता हूँ कि जब से चीजें हो रही है ना तब से इन चाइनीज कंपनी की हालत यहाँ पे टाइट है। अगर इस टाइप की चीज अगर और ज्यादा होती है तो इन चाइनीज कंपनीज का जो फ्यूचर हो सकता है ना वो यहाँ पे थोड़ा सा डार्क हो सकता है। आने वाले टाइम में चाइनीज कंपनी इस प्रॉब्लम से कैसे मूव ऑन करेगी, क्योंकि अक्सर हम लोग बात करते हैं कि ऐसा मोबाइल फोन निकाला वैसा मोबाइल फोन निकाला, लेकिन जब पीछे से अगर ऐसी हरकतें करेंगे ना तो आप मान के रखिए हो सकता है आगे चल के मोबाइल फोन भी ना निकाल पाए। इसी के साथ ही बात करना चाहूंगा जो इस हफ्ते यहाँ पे फोल्ड 5 और फ्लिप 5 यहाँ पे लॉन्च हुए। देखो फोल्डेबल की बात करें तो 2023 में बहुत सारे फोल्डेबल फोन देखने को मिले। मतलब खुद सोचो साल की शुरुआत में आपको देखने को मिला था ओप्पो का फ्लिप, इसके बाद टेक्नो ने अपना फोल्डेबल निकाला, तो उसके बाद यहाँ पे मोटोरोला का फोल्डेबल आया, फिर यहाँ पे आपको सैमसंग का फोल्डेबल देखने को मिला, वन प्लस भी अपना फोल्डेबल वन प्लस ओपन को यहाँ पे लॉन्च करने वाली है। यानी कि मार्केट के अंदर आपको बहुत सारे फोल्डेबल फोन्स देखने को मिल रहे हैं। ये जितने भी फोल्डेबल फोन्स है ना इनमें से एक भी यहाँ पे नहीं चलेगा। बेसिकली अभी भी फोल्डेबल के साथ प्रॉब्लम है थोड़ी सी ड्यूरेबिलिटी की और वो काफी ज्यादा डेलिकेट होते हैं। इसके साथ ही सॉफ्टवेयर का एक्सपीरियंस भी फोल्डेबल में सैमसंग का ही सबसे अच्छा है, उसके बाद बाकी कंपनीज का इतना अच्छा सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस नहीं है। ऊपर से बात करें तो फोल्डेबल बनाना बहुत महंगा पड़ता है और जब प्रीमियम के अंदर कोई कंपनी जाती है तो उसको फोल्डेबल की प्राइसिंग जस्टिफाई कर पाना काफी ज्यादा दिक्कत वाली बात होती है। काफी सारी कंपनीज यहाँ पे कोशिश कर रही है फोल्डेबल वाले मार्केट के लिए, लेकिन वो सिर्फ इसलिए कोशिश कर रही क्योंकि जो दूसरी कंपनीज है उन्होंने फोल्डेबल की टेक्नोलॉजी रेडी कर ली थी और उसको वो मार्केट में पुश करना चाहते थे। इसी वजह से मार्केट में आपको तरह तरह के फोल्डेबल देखने को मिल रहे हैं, लेकिन कंज्यूमर अडॉप्शन जो रहता है ना फोल्डेबल का वो काफी कम है। देखो इतना पता है कि फोल्डेबल धीरे धीरे मार्केट में बढ़ेंगे और कुछ लोग हैं जो फोल्डेबल लेना पसंद करेंगे, लेकिन जैसे मेन स्ट्रीम होता है जैसे रेगुलर फोन को हटा के फोल्डेबल के ऊपर मूव करना, ऐसा कभी नहीं होने वाला।
Max to max five percent market तक ले पाएगा और उसके बाद एक छोटा सा मार्केट रह पाएगा जो कि हमेशा से प्रीमियम में काम करेगा। हालांकि मैं बोलना चाहूंगा अभी फोल्डेबल सिर्फ थोड़े एंथुसियास्ट लेवल के लिए, जिसको थोड़ा अलग टाइप का फोन चाहिए, कोई नई टेक्नोलॉजी ट्राई करनी है, उन लोगों के लिए फोल्डेबल है। और अगर उन लोगों को भी फोल्डेबल लेना है तो मेरी रिकमेंडेशन होगी सैमसंग का फोल्डेबल जाकर ले, क्योंकि सैमसंग की टेक्नोलॉजी कम से कम कुछ हद तक मैच्योर हो गई है, क्योंकि उनकी ये फिफ्थ जनरेशन है फोल्डेबल की। अब जाके कुछ चीजें उन्होंने फिक्स कर दिया, प्रोडक्ट को भी स्टेबल कर दिया है। और सैमसंग के अलावा बाकी जो कंपनीज है वो अभी भी अपनी फर्स्ट और सेकंड जनरेशन पर है। तो यहाँ पे क्या होती है आने वाले समय में फोल्डेबल्स की कहानी। तो दोस्तों ये थे कुछ इस हफ्ते की tech news. आप लोग कौन सी न्यूज पसंद है नीचे कमेंट बताओ। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.